So hello friends, welcome to my new vlog. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे ही होंगे। और आज है संडे मॉर्निंग और ये देखिए मैं बाहर थी तो एकदम से मेरी नज़र इन फ्लावर्स में पड़ी और देखिए कितने खूबसूरत लग रहे हैं ये। तो मैंने सोचा क्यों ना आपके साथ भी शेयर कर लूँ। और कलर देखिए कितना सुंदर है इनका। और देखिए नानी जी भी आए हैं, मिक्कू के लिए अमरूद लेके आए थे क्योंकि वो नानी से अमरूद ही मांगता है जब भी वो आते हैं। और हमारे लिए ये लाए, ये देखिए कितने सुंदर लग रहे हैं ये टमाटर, और खट्टे भी बहुत होते हैं और इनकी चटनी तो बहुत ही टेस्टी होती है, एकदम खट्टी पुदीना के साथ। और नानी जी की जुल्फ़ें देखिए ज़रा, जुल्फ़ें <laughs> हाँ, कितने क्यूट लग रहा था ऐसा करके मुंह ऐसा था। <laughs> अरे पैर में क्या हुआ?
पुतली से नहीं काम करते,
ये देखिए
चोट भी लग जाती नानी की,
चोट भी लग जाती है।
घूमण कोनी ऐली बोजी uttrakhand ऐ है।
नहीं
हाँ हाँ, और सुनाओ।
घूमण कोनी ऐली बोजी uttrakhand ऐ। प्यारो मुल्क जरा जरा देखिजे।
वाह वाह वाह
घूमण कोनी ऐली बोजी मेरे pahad है। मेरे कतना स्वाणु मुल्क मेरो जरा देखिजे, है ना।
वाह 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 वाह, ताली हो जाए नानी जी के लिए।
और बोलो,
<laughs> बहुत ही अच्छा गाया आपने।
और बोलो, है ना।
कोई बात नहीं, भूल जाते हैं थोड़ा थोड़ा।
तेरा uttrakhand में मैं आऊंगी बता, ते ना कैसे
हम्म।
ऋषिकेश।
मुल्क कैसे देश कैसे मेरे क्या पता।
<laughs> वाह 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 वाह।
सकूं मैं जाऊं मैं बोल ना सकूंगी मैं, हैं तेरी मेरा बाट मही चली ना सकूंगी मैं, हैं।
हाँ, ओहो, सारा गाना याद है आपको तो।
और गहरी गहरी घाटी चन ऊंच ऊंच पहाड़ का न ऊंची डांडी कांठी, ऊंची डांडी कांठी।
अच्छा, हाँ।
और देवभूमि नौ जख को वख बड़ो महान छ। मैं पूर्व बोल पर मैं अब लगभग
<laughs>
कैमरा देख के।
अच्छा। और देखिए ये यहाँ पे ये डब्बे फैले हुए हैं, ये इसलिए फैले हुए हैं क्योंकि आज संडे है तो इसमें थोड़ा painting वेंटिंग की जाए। तो दो तीन साल पहले इनमें painting की थी, तो अब देखिए ये ऐसे हो गए हैं, तो इनको रिपेंट कर रहे हैं हम अभी। ये देखिए पहले ये येलो और ये ग्रीन टाइप के कलर्स थे और अब इसमें कर रहे हैं हम रेड कलर।
ये ज्यादा नहीं डूबा।
और देखिए मेरा बेटा तो अपने काम पे लगा है, बस उसे तो पानी चाहिए, तो फिर तो वो आराम से खेलता रहता है। और देखिए पानी में वो अपने एनिमल्स को नहला रहा है। और अभी मैं रेगमार्क से इसका पुराना पेंट जो है वो निकाल रही हूँ और फिर उसमें न्यू पेंट करेंगे। और नानी जी भी पूरी हेल्प कर रहे हैं।
तुम काम करो मेरे को देखना शरबत बना रहा है तब तक सबके लिए। हाँ मेरे को वो देखो फूल तोड़ तोड़ के लेके बिल्कुल हाँ रूह अफ़ज़ा बना रहा है वो। थोड़ी मिट्टी भी है उसमें। हो गया ना? हाँ हो गया। चल रख।
और सब गप्पे मारते मारते लगे हैं काम पर। तो जब तक सब लोग वहाँ पे पेंट कर रहे हैं, मैं तब तक लंच बना रही हूँ। और मैं बना रही हूँ आज चैसू, जो कि उड़द की दाल का बनाया जाता है, गढ़वाल में काफ़ी बनाया जाता है ये, और इसे चावल के साथ खाया जाता है। तो उड़द की दाल ली है मैंने और उसको मैं अब करूँगी रोस्ट। थोड़ा सा रोस्ट करना है, फिर उसे मिक्सी में ग्राइंड करके बहुत ही बारीक कर देना है। और फिर हम जो मसाला बनाते ही हैं अदरक लहसुन के पेस्ट से और टमाटर टमाटर की प्योरी के साथ, वो मैंने तैयार कर लिया था और उसमें डाल दिया है जो वो पाउडर्ड फॉर्म में बनाया था, मतलब ग्राइंड किया था वो उड़द की दाल, तो उसमें अब मैंने डाल दिया है ये, जब मसाले अच्छे से पक जाएंगे उसके बाद। और फिर इसमें पानी डालकर फिर इसे धीमी आंच में पकाना है। एंड सॉरी मैं उसके बाद का कैप्चर नहीं कर पाई। और अभी देखिए सब लंच कर रहे हैं और तब तक पेंट भी सूख गया था, तो अब बनाते हैं इसमें इमोजीज़। तो इन जो डब्बे हैं इनमें जो पेंट किया था पहले वो वही पेंट जो वॉल पेंट्स होते हैं वो ही किया था, बट जो अब मैं इमोजीज़ बना रही हूँ वो एक्रिलिक कलर से बना रही हूँ। तो जो ये एक्रिलिक कलर्स हैं ये इन कंटेनर्स में मैंने पहले भी किए थे दो साल पहले, और ये फेड नहीं होते हैं। ये तो हमने जो कंटेनर्स हैं ये बाहर ही रखे रहते हैं, धूप बारिश मतलब ये इसमें भी ये फेड नहीं होते हैं। तो इनका प्राइस भी इतना ज़्यादा नहीं होता इन कलर्स का, और किसी भी चीज़ में हम यूज़ कर सकते हैं, मतलब कलर कर सकते हैं। जैसे मैंने स्टोन्स में भी किए थे और इन कंटेनर्स और काफ़ी चीज़ों में मैं एक्रिलिक कलर्स मोस्टली वही यूज़ करती हूँ, तो काफ़ी सही रहते हैं ये कलर्स और इजीली मिल भी जाते हैं मार्केट में। और देखिए मैंने कुछ planters में तो बना दिया है इमोजी, और अभी देखिए ये अभी कितने सारे रखे हुए हैं, तो इनमें भी इमोजीज़ बनाने हैं और फिर मम्मी जी इनमें प्लांट्स लगाएंगे। तो देख सकते हैं आप इतने इमोजीज़ तो मैंने अभी बना दिए हैं। देखिए कितने क्यूट लग रहे हैं ये सारे, कितने क्यूट क्यूट से लग रहे हैं।
And still the work is going on.
हुए नहीं अभी पूरे?
बस हो गए।
कितने बने ये?
ये हो गए दस बारह। कितना हो गए? दस ग्यारह हो गए शायद। तो देख सकते हैं दोस्तों आप, ये इमोजीज बन चुके हैं। मतलब आज मुझे जितना मैं बना सकती थी उतने मैंने बना दिए हैं। तो देखिए आप भी बना सकते हैं ये घर पे अपने कंटेनर जो आप पे पड़े होंगे और बहुत ही सुंदर प्लांटर बना सकते हैं। It's not a very big deal to make such emojis, but अभी भी कुछ कंटेनर्स रह गए हैं बनाने को। तो देखिए दोस्तों, देख सकते हैं आप ये planters हमने रख दिए हैं, उनमें प्लांट्स भी लग चुके हैं और इसमें काफ़ी सारे प्लांट्स लगाए हुए हैं, मॉस रोजेज़ और अलग-अलग प्लांट्स लगाए हुए हैं। तो देखिए पीछे सीन भी देखिए कितना सुंदर लग रहा है, माउंटेन्स और मौसम भी बहुत ही अच्छा हो रखा है। तो देखिए मैंने सोचा दिखा देती हूँ आपको कि हमने अब प्लांट्स भी लगा लिए हैं और कैसे लग रहे हैं ये। देखिए कितने क्यूट क्यूट लग रहे हैं और आपको कौन सा सबसे क्यूट लग रहा है मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट करके। सबसे अच्छा इमोजी आपको कौन सा लगा। अ, मैं अपनी बात करूं तो मेरा तो फेवरेट जो मैंने इनमें बनाया है ये वाला है, जो ये स्पेक्स वाला है, मुझे तो ये बहुत क्यूट लगा। ये जो कंटेनर्स तो रह गए थे तो इनमें हम अब पेंट करें, मतलब अब इमोजी इनमें बनाएंगे। और नीचे ये वॉल में painting भी की हुई है, तो देखिए तो काफ़ी अच्छा लुक आ रहा है इन planters का इसकी वजह से। सो फ्रेंड्स, मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा and thank you so much for watching till the end. Thank you.